नमस्ते, मैं अभिनय आकाश और प्रभासाक्षी के इस खास कार्यक्रम MRI में आपका स्वागत है। एक बार फिर से हम आपके सामने मोस्ट रिलायबल इंफॉर्मेशन यानी MRI के साथ मौजूद हैं। असम समेत भारत के पूर्वोत्तर के कुछ सीमावर्ती इलाके में बांग्लादेशियों और मूल स्थानीय निवासियों की पहचान एक मुश्किल काम है। इन इलाकों में सीमा के दोनों तरफ रहने वाले लोगों का रहन-सहन, भाषा और खान-पान एक जैसा ही है। यही वजह है कि यहाँ बाहरी बनाम स्थानीय नागरिकता का सवाल दशकों से सुलगता रहा है। यूं तो इसकी जड़ें आजादी के साथ ही जुड़ी हैं, लेकिन सत्तर के दशक में मामले ने काफी हिंसक रूप अख्तियार कर लिया। इस आंदोलन के कई पक्ष थे। एक तरफ स्थानीय लोगों की भाषा, संस्कृति, रोजगार, मानवाधिकार जैसे मसले थे, तो दूसरी तरफ क्षेत्रीयता और देशी विदेशी से बढ़कर सांप्रदायिक संघर्ष का खतरा था। सबसे बड़ा खतरा भारतीय नागरिकों के हितों की सुरक्षा का सवाल। आखिरकार भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी सरकार और स्थानीय आंदोलनकारियों के बीच 1985 में एक मसले के हल के लिए एक समझौता हुआ और यह था असम समझौता। यही असम समझौता इन दिनों चर्चा में है, जिसकी वजह है नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन यानी एनआरसी। आज MRI में बात करेंगे असम समझौते की, जानेंगे क्या था ये समझौता, किन परिस्थितियों में हुआ था ये समझौता। तो आइए शुरू करते हैं आज का MRI. असम ने दशकों तक अवैध घुसपैठियों के दंश को झेला है और अभी कई इलाके इस दंश को झेल रहे हैं। शुरुआत में इसे क्षेत्रीय समस्या के तौर पर देखा जा रहा था, जो पश्चिम बंगाल, असम और पूर्वोत्तर के राज्य तक सिमटी थी, लेकिन अवैध बांग्लादेशियों का मसला देखते-देखते एक राष्ट्रीय विषय बन गया। सबसे पहले जानते हैं असम में अवैध प्रवासियों का मसला क्या है। इसके लिए हमें सत्तर के दशक में हुए आंदोलन और उसके बाद उपजे राजनीतिक माहौल को समझना होगा। महाभारत काल में भी असम का जिक्र मिलता है। तब इसका नाम प्रागज्योतिषपुर हुआ करता था, जो कामरूप की राजधानी था। सन 1228 में बर्मा के एक राजा चाओ लुंग सिउ का फा, जो कि चीनी मूल का था, ने उस पर अपना अधिकार कर लिया। वह अहोम वंश का था। इसी वजह से राज्य का नाम असम हो गया। असमिया भाषा में असम को असोम बोला जाता है, जो अहोम का अपभ्रंश मतलब घिस घिस कर बना शब्द है। असम पर तब तक अहोम वंश का ही राज चलता रहा, जब तक अंग्रेजों की नजर इस पर नहीं पड़ी। 1826 में अंग्रेजों ने असम जीत लिया और यहीं से वो बीज डाला जो अब एनआरसी की वजह बना है। 1874 में संयुक्त असम, जिसमें आज के नागालैंड, मेघालय, मिजोरम और अरुणाचल भी शामिल थे, पर अंग्रेज चीफ कमिश्नर का राज शुरू हो गया।
असम के एक तरफ पूर्वी बंगाल फिलहाल बांग्लादेश था और दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल। 1905 में हुए बंटवारे तक बंगाल एक ही था और असम से थोड़ी दूर चलने पर था बिहार। 50 के दशक से ही गैर कानूनी रूप से बाहरी लोगों का असम में आना जाना एक राजनीतिक मुद्दा बनने लगा था। औपनिवेशिक काल में बिहार और बंगाल में बड़ी तादाद में चाय बागान में काम करने के लिए लोग आने लगे। अंग्रेजों ने इन्हें यहाँ खाली पड़ी जमीन पर खेती करने के लिए प्रोत्साहित किया। इसके बाद विभाजन के बाद नए बने पूर्वी पाकिस्तान से पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा के साथ ही असम में भी बड़ी संख्या में बंगाली लोग आए। तब से ही वहां रह रहकर बाहरी बनाम स्थानीय के मुद्दे पर चिंगारी सुलगती रही। लेकिन 1971 में पूर्वी पाकिस्तान और वर्तमान के बांग्लादेश में मुसलमान बंगालियों के खिलाफ पाकिस्तानी सेना की हिंसक कार्रवाई शुरू हुई तो वहां के करीब 10 लाख लोगों ने असम में शरण ली। बांग्लादेश बनने के बाद इनमें से ज्यादातर लोग लौट गए, लेकिन तकरीबन 1 लाख लोग वहीं रह गए। 1971 के बाद भी कई बांग्लादेशी असम आते जाते रहे। जल्द ही स्थानीय लोगों को यह लगने लगा कि बाहर से आए लोग उनके संसाधनों पर कब्जा कर लेंगे और इस तरह जनसंख्या में हो रहे बदलावों ने असम के मूल निवासियों में भाषाई, संस्कृति और राजनीतिक असुरक्षा की भावना पैदा कर दी। इस भय ने 1978 के आसपास एक शक्तिशाली आंदोलन को जन्म दिया, जिसका नेतृत्व वहां के युवाओं ने किया। इसी बीच ऑल असम स्टूडेंट यूनियन यानी आसू और ऑल असम गण संग्राम परिषद ने मांग की कि विधानसभा चुनाव कराने से पहले विदेशी घुसपैठियों की समस्या का हल निकाला जाए। बांग्लादेशियों को वापस भेजने के अलावा आंदोलनकारियों ने मांग रखी कि 1961 के बाद राज्य में आने वाले लोगों को वापस अपने राज्य भेजा जाए या कहीं और बसाया जाए। आंदोलन उग्र होता गया और राजनीतिक अस्थिरता का माहौल पैदा हो गया। उन्नीस सौ उनासी के लोकसभा उपचुनाव में मंगलदोई सीट पर वोटरों की संख्या में अत्यधिक इजाफा हुआ। जब पता किया गया तो जानकारी मिली कि ऐसा बांग्लादेशी अवैध शरणार्थियों की वजह से हुआ है। 1977 के आम चुनाव के बाद दो साल में अतिरिक्त सतहत्तर हजार वोटर निकले, जिसके बाद इसके खिलाफ ऑब्जेक्शन फाइल हुआ। बाद में उनमें से सैंतीस हजार विदेशी निकले, जिसके बाद ये आंदोलन चला। उन्नीस सौ तिरासी के विधानसभा चुनाव का राज्य की बड़ी आबादी ने बहिष्कार किया। इस बीच राज्य में आदिवासी, भाषाई और सांस्कृतिक पहचान के नाम पर बड़े पैमाने पर हिंसा हुई। भारत में पहली बार असम में हिंसा देखने को मिली, जब 15 फरवरी उन्नीस सौ तिरासी को असम के नौगांव जिले में स्थित एक पुलिस स्टेशन के अफसर ने एक संदेश भेजा। इसमें लिखा था, खबर है कि पिछली रात नेली गांव के इर्द गिर्द बसे गांव से तकरीबन 1000 आसामी लोग ढोल बजाते हुए नेली गांव के नजदीक इकट्ठा हो गए। उनके पास धारदार हथियार हैं। नेली गांव के अल्पसंख्यक भयभीत हैं, किसी भी क्षण उन पर हमला हो सकता है। शांति स्थापित करने के लिए तुरंत कार्रवाई का निवेदन किया जाता है।
तीन दिन बाद यानी 18 फरवरी की सुबह दंगाइयों का घेरा और तंग हो गया। अब जब नेली और आसपास के 11 गांवों में फंसे हुए लोगों के बच निकलने की जगह न बची तो पहले आग लगाई और फिर बड़े इत्मीनान से तकरीबन 1800 लोग, बूढ़े, जवान, औरतें और बच्चे कत्ल कर डाले गए। गैर सरकारी आंकड़ा करीब 3000 मौतों का है। इस घटना को नेली कांड के नाम से जाना जाता है। उन्नीस सौ चौरासी के आम चुनाव में राज्य के 14 संसदीय क्षेत्रों में चुनाव ही नहीं हो पाए। इसके बाद राजीव गांधी की पहल थी कि कैसे शांति प्रक्रिया की जाए। उन्नीस सौ पचासी को केंद्र की तत्कालीन राजीव गांधी की सरकार और केंद्र के नेताओं के बीच समझौता हुआ, जिसे असम समझौता के नाम से जाना जाता है। क्या है असम समझौता? असम में घुसपैठियों के खिलाफ वर्ष उन्नीस सौ उनासी से चले लंबे आंदोलन और उन्नीस सौ तिरासी की भीषण हिंसा के बाद समझौते के लिए बातचीत की प्रक्रिया शुरू हुई। इसके परिणाम स्वरूप 15 अगस्त उन्नीस सौ पचासी को केंद्र सरकार और आंदोलनकारियों के बीच समझौता हुआ, जिसे असम समझौता, असम एकॉर्ड के नाम से जाना जाता है। ऑल असम स्टूडेंट यूनियन और कुछ अन्य संगठनों द्वारा भारत सरकार के बीच हुआ यह समझौता ही असम समझौता कहलाता है। असम समझौता के मुताबिक 25 मार्च 1971 के बाद असम में आए सभी बांग्लादेशी नागरिकों को यहां से जाना होगा, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान। इस समझौते के तहत उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इकसठ के बीच असम आए सभी लोगों को पूर्ण नागरिकता और मतदान का अधिकार देने का फैसला लिया गया। इस समझौते के तहत उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर के बीच असम आने वाले लोगों को नागरिकता तथा अन्य अधिकार दिए गए, लेकिन उन्हें मतदान का अधिकार नहीं दिया गया। इस समझौते का पैरा 5.8 कहता है कि 25 मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर या उसके बाद असम में आने वाले विदेशियों को कानून के अनुसार निष्कासित किया जाएगा। ऐसे विदेशियों को बाहर निकालने के लिए तत्कालिक एवं व्यवहारिक कदम उठाए जाएंगे। इस समझौते के तहत विधानसभा भंग करके उन्नीस सौ पचासी में चुनाव कराए गए, जिसमें नवगठित असम गण परिषद को बहुमत मिला और आसू के अध्यक्ष प्रफुल्ल कुमार महंत असम के मुख्यमंत्री बने। इस समझौते में असम के आर्थिक विकास के लिए पैकेज भी दिया गया तथा असमिया भाषा लोगों की सांस्कृतिक, सामाजिक और भाषाई पहचान सुरक्षित रखने के लिए विशेष कानून और प्रशासनिक उपाय किए गए। इसके साथ ही असम समझौते के आधार पर मतदाता सूची में भी संशोधन किया गया। असम समझौते की धारा 6। असम समझौते की धारा 6 में असमियों की सांस्कृतिक, सामाजिक, भाषाई पहचान और धरोहर के संरक्षण और उसे बढ़ावा देने के लिए उचित संवैधानिक, विधायी तथा प्रशासनिक उपाय करने का प्रावधान है। समिति इन प्रावधानों को लागू करने के लिए उन्नीस सौ पचासी से अब तक उठाए गए कदमों की समीक्षा करेगी। Assam Accord के अलावा असम आंदोलन के लोगों की एक और मांग थी कि असम के मुख्यमंत्री इस्तीफा दें और नए सिरे से चुनाव हो, क्योंकि असम के लोगों ने तो चुनाव में हिस्सा ही नहीं लिया था। राजीव सरकार ने सीएम के इस्तीफे वाली बात भी मान ली और सीएम हितेश्वर शइकिया का इस्तीफा हो गया। राज्य में नए सिरे से चुनाव हुए और कांग्रेस का सामना इस चुनाव में एक नई पार्टी से हुआ, तेरह चौदह अक्टूबर 1985 को गोलघाट में आसू और असम गण संग्राम परिषद ने मिलकर एक राजनीतिक पार्टी बनाई और नाम रखा असम गण परिषद। चुनाव हुए तो 126 में से बिरानवे निर्दलीय और कांग्रेस के 25 उम्मीदवार चुनाव जीते। ये निर्दलीय असम गण परिषद के समर्थन से जीते थे। असम के नए मुख्यमंत्री बने आसू के प्रेसिडेंट रहे प्रफुल्ल कुमार महंता। ये अपने आप में एक रिकॉर्ड था क्योंकि महंता 32 साल की उम्र में देश के सबसे युवा सीएम बने। लेकिन महंता भी प्रदेश की जनता की मांग पर खड़े नहीं उतर पाए और सरकार ने जो वादा किया वो निभाया नहीं, क्योंकि बांग्लादेशी लोगों को वापस भेजने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया। नतीजतन एक बार फिर कांग्रेस की सरकार आई और ये मामला वैसा का वैसा ही रहा। लेकिन फिर सर्बानंद ने असम में विदेशियों के मामले को पूरे जोर शोर से उठाना शुरू किया। वो इस मामले को सुप्रीम कोर्ट लेकर गए और आईएमडीटी एक्ट को चुनौती दी। सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने 2005 में दिए अपने फैसले में इस एक्ट को असंवैधानिक बताते हुए निरस्त कर दिया। असम में विदेशियों के मामले पर फिर से सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू हुई। सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि उन्नीस सौ इक्यावन से शुरू हुआ काम पूरा हो कि एक रजिस्टर बने जिसमें असम में रहने वाले भारतीय नागरिकों की पहचान दर्ज हो, जिसका नाम न हो वो विदेशी माना जाए। यही एनआरसी है। सर्बानंद सोनोवाल 2011 में असम गण परिषद को छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए और वर्तमान में राज्य के मुख्यमंत्री हैं। आज हमने 1985 में हुए असम समझौते और इससे जुड़े इतिहास का पूरा विश्लेषण किया। कल फिर रिलायबल यानी विश्वसनीय जानकारी और तथ्यों के साथ किसी बड़ी खबर का MRI स्कैन करेंगे। आज के लिए दें इजाजत और ऐसी रिपोर्ट्स को देखने के लिए प्रभासाक्षी के साथ लगातार बने रहें। वीडियो को देखने के लिए फेसबुक और ट्विटर पर हमें फॉलो करें, यूट्यूब पर प्रभासाक्षी को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन के लिए नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाएं।